Hi guys, welcome to this video. छोटा सा वीडियो बनाने का था कि लेवल्स बता देता हूँ आपको। आ, कल के लिए भी मार्केट थोड़ा सा मॉर्निंग में वीकनेस रह सकती है और जो लेवल्स हैं nineteen thousand six hundred five fifty ये लेवल सपोर्ट इंपॉर्टेंट है, वहाँ तक हम जा सकते हैं क्योंकि लास्ट टाइम 500 के आसपास ही हम बार बार रुकते थे, तो इंपॉर्टेंट सपोर्ट भी 500 के आसपास होगा, 500 550। और जो Banknifty का सपोर्ट है वो 44,000, 44,100 के आसपास है, जो हमारा फर्स्ट टाइम का हाई था और वो उसी एरिया पे हम लास्ट टाइम भी फंसे थे, बहुत दिन उसको क्रॉस करने में लगाया था। तो मुझे लगता है वो एरिया जो है आपका एक सपोर्ट स्ट्रांग हो सकता है 44,000 से 44,100, 150। तो वहां तक हम अगर चले जाते हैं मॉर्निंग में तो वहां पे फिर आपको शॉर्ट पोजीशन अपनी क्लोज कर देनी है। अगर छोटा मोटा बाउंस होता है तो 19,840 ये रेजिस्टेंस होगा, और अगर सुबह आता है तो शाम को अगर सेकेंड हाफ में आता है बाउंस तो फिर थोड़ा सा अवॉइड करना है शॉर्ट को। अगर मॉर्निंग में बाउंस आता है तो शॉर्ट बनता है, अगर ये बाउंस दोपहर में आता है 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे के बाद, तो फिर आपको शॉर्ट पोजीशन अवॉइड करनी चाहिए। वो सस्टेन नहीं करेगी, लेकिन बहुत बड़ा फॉल शायद दोपहर में ना मिले, मॉर्निंग में एक अच्छा फॉल हमको मिल सकता है। Nineteen thousand seven forty पे है तो eight forty, eight fifty area resistance है। अगर मॉर्निंग में गैप अप मिले तो सेल है, अगर ये गैप अप, सॉरी, अगर मॉर्निंग में ही गिरने लगता है और 580, 550 इस एरिया पे जाता है तो वो सपोर्ट एरिया है, वहां पे आपको निकल जाना है। फिर बाउंस का वेट करिए, बाउंस आने पे ही आपको शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी। मिड कैप भी गिरना शुरू हो गए हैं, पीएसयू बैंकिंग ने आज बहुत स्ट्रॉन्ग रिवर्सल दिया है, तो सारे बैंक्स भी कमजोर दिख रहे हैं। और अगर आप देखेंगे तो बैंकिंग में ही ज़्यादा प्रॉब्लम दिख रही है और मुझे लगता है कल भी मॉर्निंग में फर्स्ट हाफ, क्योंकि इंडिया ने जो एक वीज़ा कैंसिलेशन वाला जो एक अनाउंसमेंट किया है, शुरू में तो थोड़ी अफवाह वाला था तो इसलिए लोगों ने मुझे लगता है कि एग्रेसिव शॉर्ट पोजीशन नहीं बनाई थी, लेकिन ये न्यूज़ जो है शाम को आई है मार्केट क्लोजिंग के बाद, तो उसका थोड़ा सा असर रहेगा। मैं आपको बता दूं कनाडा का बहुत बड़ा फंड है, कनाडा पेंशन फंड, वो हमारे यहाँ पे करीब करीब 80-90 थाउजेंड करोड़ इन्वेस्ट कर रखा है और ओवरऑल कनाडा का one lakh seventy seven thousand rupees करो, करोड़ का इन्वेस्टमेंट है इंडिया में। एफआईआई ने सेलिंग की है और एफआईआई ने अभी भी बहुत ज़्यादा एग्रेसिव शॉर्ट पोजीशन बना रखी है, तो मुझे लगता है यहाँ पे आपको प्रेशर दिख सकता है। तो ये मेरा शॉर्ट अपडेट था। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.